तो दोस्तों क्या है सच्चाई में आप लोगों को पूरा बताऊंगा जो कि यह जोहर भाई के बारे में कुछ अपवाय फैल रहे हैं उल्टा सिदा तो मैं आप लोग को पूरा डिटेल बताऊंगा पूरा और भी से हिंदी में बताऊंगा आप लोग को पूरा डिटेल में दर असल सक्चाई यह है कि यह आप अगर यह वीडियो देखोगे तो इसमें खुद जुहर भाई बता रहे हैं कि स्याओ साओ कि अकला कि आप लोग के लिए प्रोडा बाद बाद आप लोग कर देख भाई पाड़ लोग को पूरा को प्लिए है कि अगर भाई आप लोग कुद एज आप लोग मते हैं कि अड़े तो दोस्तों वीडियो में आप लोगों ने देखा जो है रभाई खुद अपने मुझे क्या बोल रहे हैं कि वह अपने कफिल से बोले कि मैं बंगलादेश जाना चाहरा हूं साधी करने के लिए मगर थोड़े पैसे की कमी है थोड़ा तकलीप में हूं मैं तो यह बताए अप साधी करेंगे तो वह जोहर भई अपने कफिल को खोटों उनके कफिल बोला कोई बात निम्हें तेरा मदद करूंगा तेरा साधी यहीं पर होगा अभी अपने वीडियो में सुना होगा कि वह बोल रहे कि बंगलादेश् से मेरे मामा मेरे बाबा और मेरी मेरी मेडम मेडम बाइब को यहां पर बोलते हैं तो उनकी माँ बाप और उनकी वाइब बंगलादेश से आई है पहले साधी लग चूका था उनका उदर होने वाला था मगर क्योंकि कफिल बोला कि हम साधी यही पर कराएंगे तो वो जोहर भाई अपने माँ बाप और अपने होने वाली वाइब को यही साधी में बुला लिए और यहीं पर साधी हुआ तो लड़की ना ही कोई इंडियन है, ना कोई सौधी है, ना कोई खदामा है, वो बंगलादेस में उनका साधी लगा था, वही इदर आई है और उनका साधी इदर सौधी में हुआ है, तो सौधी कफिल ने सिर्फ साधी का एरेंजमेंट किया है, यह नहीं कि सौधी लड़की से इसाधी करा दिया है या फिर इंडियन खदामे से साधी करा दिया है ऐसा कुछ नहीं है